2024 में लोकसभा चुनाव होंगे। चुनावों को लेकर सत्तारूढ़ बीजेपी से लेकर मुख्य विरोधी दल Congress की तरफ से तैयारियाँ जोर शोर से चल रही हैं। बीजेपी को सत्ता से उखाड़ फेंकने के लिए 26 दल एक हो चुके हैं और इंडिया गठबंधन का ऐलान कर दिया गया। विपक्षी तैयारी से बीजेपी परेशान दिखाई दे रही है। चुनावों को देखते हुए एनडीए सांसदों की बैठकों का दौर भी शुरू हो गया। इसी कड़ी में चुनाव से पहले पीएम का एक ऐसा बयान सुर्खियों में है, जिसने बीजेपी सांसदों को ही सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर एनडीए और इंडिया आमने सामने है, क्योंकि शायद Modi सरकार को ये समझ आ चुका है कि 2019 के मुकाबले 2024 का चुनाव आसान नहीं होने वाला है। बीजेपी चुनाव से पहले कई मुद्दों पर घिरी हुई नजर आ रही है और यही वजह है कि चुनाव से पहले बैठकों का दौर भी तेज हो गया है। दरअसल Modi ने एनडीए सांसदों की बैठक ली, लेकिन Modi ने बैठक के दौरान जो कहा वो हैरान करने वाला है। Modi ने कहा कि Ram Mandir बनाना और आर्टिकल 370 हटाना हमारी विचारधारा से जुड़े मुद्दे हैं, लेकिन इनसे वोट नहीं मिलेंगे। वोट हमें गरीब के लिए काम करने से ही मिलेंगे। इस बयान से साफ तौर पर जाहिर होता है कि शायद पीएम Modi को समझ आने लगा है कि Ram Mandir और 370 के नाम पर अब जनता वोट नहीं देने वाली है। और विपक्ष तो पहले ही दावा कर रहा था कि बीजेपी अगर Ram Mandir के नाम पर वोट मांगती है तो जनता उसे सबक सिखा देगी, और ये बात लगता है कि पीएम Modi को अब जाकर समझ आई है। हालाँकि बैठक को संबोधित करते हुए Modi ने कहा कि इसलिए हमको गरीब कल्याण के बारे में सोचकर ही काम करना चाहिए और सभी सांसद अपने अपने लोकसभा क्षेत्रों में कॉल सेंटर की स्थापना करें ताकि अपने कामों का प्रचार कर सके। db live ki report.